बिस्मिल्लाहिरमानियुराहीम, असलाम अलेकुम, जैसा के मेरी पिछली वीडियो ड्रॉट पर थी तो आज का जो लेक्चर है वो है ड्रॉट इन पाकिस्तान, ड्रॉट को डिफाइन करें तो कुछ यूँ कि आ जाता है, ड्रॉइनेस द्यू टू लैक अफ वाटर, लैक ओवर एन एक्सटेंडिड पिरियर ऑफ ट्राइम इन इस पैसिफिक एरिया, पाकिस्तान में तीन तरह के शिदी त्रीन जो ड्रॉट थे, उन में से नमबर वन जो फिफ्टी एर्स का सबसे वर्स्ट वन जो ड्रॉट था, वो था 1997 से 2001 का, इसके बाद जो मॉडरेट किसम का ड्रॉट आया, वो था 2004 से 2005 के अंदर, यह दो बारा फिर एक शिद्दत के साथ सामने आया, और इसकी जो देखें तो यह है मिड 2009 से 2010, इसके बाद कुछ 1997 से 2001 के कुछ खास फीचर हैं जिसको यहां पर डिसक्स करेंगे, तो इसकी जो मैक्सिमम शिद्द थी 1997 से 2002 वाले ड्र खतनाखा तक पहुंच चुका था, पहला फीचर देखें तो पकिसान को 71.5 बिलियन जो रुपीज में लोस हुआ लाइफ स्टॉक का और अग्री कल्चर का, इसके बाद 2.21 मिलियन पीपल और 23.5 मिलियन जो लाइफ स्टॉक थे यह भी एफेक्ट वेट 1999 से 2000 के अंदर जो के पाकिसान को पाकिसानी रुपीज में 33 बिलियन लोसी का सामना करना पड़ा सिंद को, इसके लावा 40 परसेंट लाइफ स्टॉक लोस बलोचिस्टान को फेस करना पड़ा, उसके लावा 60 परसेंट का लोस जो लाइफ स्टॉक में वो सिंद को फेस करना पड़ा, इसके इसके बाद agriculture के उपर इसके खास असरात हैं उसमें से नमबर वन पे जो है वो स्रीयर जो है ग्रोथ सेट बैक है इन 2002-2002 इसके बाद लोस ऑफ मेजर क्रोफ जो ही वो 10% है जिसमें से शुगर केन है राइस है वीट है कोटन है और बाकी जो मेजर क्रोफ से उनका नुकसान हुआ फिर ओवराल जो एग्री कल्चर का टोटल लोस है वो 2.6% है फिर पक्सान में वाटर शोर्टेज का सामना हुआ उसी साल जो के 51 से रिड्यूस होका 41% का नंबर जो है वो देखने में आया फिर इसके लावा जो फॉलो फॉटर था रिवर्स के अंदर वो भी डिकलाइन हुआ और कितना रिड्यूस हुआ वो 109 बिलियन मिटर क्यूब रह गया अगेंस्ट 162 बिलियन मिटर क्यूब जो के 33% का लोस है इसके सबसे पहले जो है वाटर हर्वेस्टिंग जो थी क्रेस की शकल में या रन आफ को या प्रेसिप्टेशन को या बारश के पानी को सेफ करना मक्सूर समझा गया तो इसको सिंध के अंदर और ब्लोचस्तान के अंदर अपलाई किया गया पानी को बहुत सी जगों पे सेफ कर गया फर गजांपल करेस सबसर्वस के नीचे जो लाइनिंग थी पाइपस के अंदर चोटे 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 गड़े खोट के या बड़ी बड़ी जगों पे अकठा काल लिया गया इसके बाद दूसरा इस मसले को हल करने का जो तरीका है वो है स्माल डैम्स चोटे चोटे चो एक बनाकर जो है इस मसले को ड्रावड को खत्म किया जगा सकता है या काम किया जा सकता है इसकी शिददकों ओने जहां पर चाहिं के रहूं बर Felly बत्हुर्ड पाइर कि ढड़ी खेंप तरड़ करो गया सिन्दों के लाके और ओ गए और को हिस्तानों हो गया तो सबसे पहले जो है चोटे डैम बनाएगे कोहिस्तान में सिंध में अब वैसे भी पाकिसान के अंदर भी पूरे पाकिसान के अंदर जो है इसकी ड्राउट की कंडिशन काफी सिवीर होती जा रही है तो इसलिए हकूमते पाकिसान ने और खास तरपे चीफ जैसे साकमनसार ने भी इसके उपर दो डैम के उपर काम करना शुरू करती अधर एकूल बगर लगाकर पानी को अक्स्ट्रेक्ट किया जाए ताकि जो पानी की कमी है सकास्टी है उससे निप्टा जा सके उसको खतम किया जा सके फिर वाटर कोर्स इंप्रूव करके भी हम डौट को कम कर सकते हैं इसको मकमल طور पर तो खतम नहीं कर सकते हैं इसका जो लेवल है या इसकी परसंटेज है वो शिद्ध से कम की जा सकती है जिसमें वाटर कोर्सी यानि वो रस्ते वो खाले या वो बने और वो जगें जहां से पानी गुजारा जाता है जहां से लेकर फील्ड को ले जाया जाता है अगर वो कच्चे होंगे तो वहां से किया गया सिंद्ध के अंदर 44 फीसद कच्चे वाटर कोर्सी की वज़ा से नुकसान हो रहा था तो जब उसकी जगह पे हमने पॉली विनायल यानि पीवी सी पाइप या जियो मिम्ब्रेन के इस्तमाल करके वाटर कोर्सी के ब्रूफ किया तो वह 44 फीसद से कम होकर 33 फीसद का सिरफ लोस रह गया तो इससे खातर खाज फाइदा हुआ इसके बाद पाकिस्तान के अंदर तक्रीब न तेटीस फीसद जो वाटर कोर्सी हैं उनको इपरूफ कर लिया गया इसके लावा बहुत सी जो फील्स हैं या फार्मर्स के जो खेत हैं उनके अंदर बहुत से जो वाटर कोर्सी हैं या जो खाले हैं वो अभी भी कच्छे हैं जिससे बहुत सा पानी जो है वो जाया हो रहा है इसके अलावा है इंप्रूब फरोरीज प्लांटिंग इक्तिहार करके भी हम ड्राउट से या खुशक साली से निवड सकते हैं सिंद के आलाकों में ये बलोचस ऑपर ड्रिटली जो कसान की कोस्ट एक अफेक्ट करता है तो उसका नुकसान हो राए था तो अब एक नया तरिका दिया गया वह है क्रॉप बेड्ल के वह तो इससे फाटरा को जब थाया तो इस से 40 से 45 परसेंट वाटर जो है वो सेव हो जाता है बच जाता है यही वो पानी है जो जाया हो रहा था इसे अगर बचा लिया जाए तो इससे नेक्स सीजन या कोई और क्रॉप भी उगाई जा सकती है इस तरह एगरिकल्चर फिल्ड ने बहुत सी टकनीक के दिरी एक नई टकनीक दी है जिसमें ट्रिप इरिगेशन है ड्रिप इरिगेशन को माइक्रो इरिगेशन भी कहते हैं यानि के काम उकदार में पानी लगा का ज् इसके कुछ फ्रॉइद हैं वो यह है कि इससे अवैपरेशन के जो नुकसानात हैं या लोसिज़ा वो कम हो जाते हैं उसके इलावा रन आफ जो है वो भी रिट्यूस हो जाता है कम से कम हो जाता है इसकी एफिशेंसी को चेक करें तो वो 80 से 90 परसेंट है अब इसको मैं थो इसके के जरीए फिल्टर तक लेकर आया जाता है वहां पर रस्ते पर एक वाल्व लगाया जाता है ताकि पानी को वाइसली और वकत पे ही इस्तमाल किया जा सके एक फिल्टर भी यूज़ किया जाता है ताकि पानी के अंदर कोई प्लूटेंट या कोई पाइप के अंदर और ये पानी बहुत ही वाइजली से और बहुत एफिशेंटली जो है प्लांट्स की रूट्स के पास छोड़ते हैं ताके कामे से कम पानी जो है वो जाया हो सके तो ये एक बेतरीन तरीका इसके उपर सबसे पहले इनिशिल कोस्ट आती है यानि पाइप और ये मिशिनरी लेने पे लेकर उसके बाद इससे पानी के अंदर कमी हो रही है उसमें काफी जो है वो कमी लाई जा सकती और ड्रॉट जैसे मसले से बचा जा सकता है